नमस्कार दर्शकों, मैं विनोद जूनियर, मुद्दा में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा मुद्दा है लाठीचार्ज। कानून की किताब पढ़ने वाले पर लाठीचार्ज हो रहा है। क्या एक्ट कहता है लाठीचार्ज का और क्या तरीका है इसका? क्या ऐसा ही होगा या इसमें कुछ चेंज या बदलाव आएगा? क्योंकि आगरा में भी लाठीचार्ज हो चुका है अधिवक्ताओं पर, उससे 21 साल का समय बीत गया है। दूसरा, अभी हापुड़ में लाठीचार्ज हुआ, इस प्रकरण को लेकर के भी इस समय मुद्दा काफ़ी गर्म है। इसमें पूरे प्रदेश में, पूरे देश में अधिवक्ता नाराज़ हैं, वो लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी मांग को मनाने के लिए जो सरकार को भी जगाने की कोशिश कर रहे हैं कि उनकी बात सुनी जाए, उनकी सुरक्षा की व्यवस्था की जाए। कई बार देखा गया है न्यायालय के अंदर भी कई बार कई घटनाएँ ऐसी घटी हैं जो हमेशा के लिए सीख दे गई हैं, लेकिन फिर भी लगता है कि सीख उससे ली नहीं गई है। बहरहाल हमारे साथ स्टूडियो में तीन मेहमान मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे आखिर क्या कहता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि हमारा एक्ट जो है वो क्या कहता है, उन एक सौ उनतीस और 130 में क्या प्रावधान है, इस तरह के तमाम एक्ट के बारे में हम बात करेंगे ताकि उनकी सुरक्षा व्यवस्था कैसे सुचारू रूप से हो सके। सबसे पहले रमाशंकर शर्मा जी हमारे साथ वरिष्ठ अधिवक्ता मौजूद हैं। रमाशंकर जी, आपका स्वागत है।
Thanks sir thanks sir.
हमारे साथ हरजीत अरोरा अधिवक्ता मौजूद हैं। अरोरा जी, आपका भी स्वागत है।
Thank you sir.
वी एस फौजदार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वी एस फौजदार साहब भी आपका भी स्वागत है।
Thank you sir.
तीन मेहमान हमारे साथ हैं। ये वो मेहमान हैं जो कानून किताब को पढ़ते हैं और फिर उस पर काम करते हैं, लेकिन अगर इनके ऊपर ही लाठीचार्ज होगा तो आखिर कानून की किताब पढ़ने के बाद कानून का इम्प्लीमेंट कौन कराएगा, कौन मुकदमे लड़ेगा, कौन लोगों को न्याय दिलाएगा? समस्या इस बात की है। सबसे पहले रमाशंकर जी आपसे बात करते हैं। लाठीचार्ज हापुड़ में हुआ, क्या रीज़न रहा है ऐसा कि पुलिस को अटेंडम जो है इतना बड़ा एक्शन लेना पड़ा कि कानून किताब को पढ़ने वाले अधिवक्ताओं पर यानी कि उनको लाठीचार्ज करना पड़ा? आप लोग इस समय क्या कुछ कर रहे हैं?
विनोद जी, अधिवक्ता पार्ट ऑफ द कोर्ट है। हम लोग कानून के तहत काम करते हैं, कोर्ट में भी काम करते हैं और हमें अगर समाज के बीच भी जाना पड़े तो समाज के बीच भी कानून के तहत ही उस भाषा का इस्तेमाल करते हैं। हापुड़ की जो घटना है वो महज इसलिए हुई क्योंकि पुलिस की एक बहुत सोची समझी तानाशाही होती है। शायद पुलिस अधिवक्ताओं को अपना दुश्मन समझती है कि एक महिला अधिवक्ता के साथ जो बदतमीजी वहाँ पर हुई, और उसके उसको न्याय नहीं मिला, उसकी मांग को लेकर अगर अधिवक्ता वहाँ पर कोई बात कहना चाह रहे हैं तो अधिकारियों को चाहिए था कि उनकी बात सुनते, उनका समाधान करते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अधिवक्ताओं की आवाज़ को दबाने की कोशिश की गई, अधिवक्ताओं के ऊपर लाठीचार्ज किया गया और अधिवक्ताओं को बुरी तरह से बर्बर लाठीचार्ज, जिसकी जितनी निंदा भर्त्सना की जाए उतनी की जाए, क्योंकि अधिवक्ता निहत्था था, अधिवक्ताओं के हाथ में कोई हथियार नहीं थे, लेकिन पुलिस ऑलरेडी हथियार लेके चलती है, डंडे, लाठी, बंदूक, ये हथियार उसके होते हैं। लेकिन इसका इस्तेमाल तभी होना चाहिए जब हम कोई आ, अपने रास्ते से भटक रहे हों या हम कोई गैर कानूनी काम कर रहे हों।
हिंसात्मक। हम्म। जी।
लेकिन पुलिस ने ऐसा नहीं किया,
लाठीचार्ज कर दिया।
लाठीचार्ज किया और ये लाठीचार्ज की आग शायद अब पूरे प्रदेश में अधिवक्ताओं के बीच में फैल चुकी है।
जी। जी।
और ये निश्चित है कि एक बार हम लोगों को फिर से एकजुट होकर के अपने अस्तित्व का और अपनी इज्जत का और अपने अधिकार का की रक्षा के लिए हमें लड़ना पड़ेगा।
जी।
इसके लिए अगर हम दोषी हैं तो दोषी बनने को तैयार है, कोई दिक्कत नहीं हमें, लेकिन हमारी बात सुननी पड़ेगी सरकार को भी, प्रशासन को भी सुननी पड़ेगी और पुलिस की जो तानाशाही है उसको हम किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि पुलिस एक ऐसा महकमा है कि इससे अधिवक्ता ही नहीं पूरा समाज प्रताड़ित होता है। आप देखते हैं थानों में गरीबों की सुनी नहीं जाती, अमीरों के साथ भेदभाव होता है, उनकी सुनी जाती है, या जो दबंग आदमी होता है दरोगा को बिठाते हैं, लेकिन एक अधिवक्ता जब बाई चांस किसी जायज मांग के लिए थाने जाता है तो उसको अधिवक्ता को कुर्सी तक नहीं दी जाती। ये पुलिस का रवैया रहता है। तो मेरा मानना यह है कि अधिवक्ता समाज जो कि पार्ट ऑफ द कोर्ट है, कोर्ट की एक गरिमा है, अगर अधिवक्ताओं के ऊपर लाठीचार्ज हुआ है और होता है और होते रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए।
हम्म।
ये दुर्भाग्य है हमारे देश प्रदेश का। और हमारी सरकार जब तक अधिवक्ताओं की सुरक्षा के लिए अधिवक्ता प्रोटेक्शन एक्ट नहीं लाएगी तब तक हम संघर्ष करेंगे, क्योंकि हमारी सुरक्षा होनी चाहिए।
जी। हम्म।
हम समाज के लिए लड़ते हैं, हम समाज को न्याय दिलाते हैं, हम समाज की बात रखते हैं, उसको या वो ही सुरक्षित नहीं होगा, कानून का नुमाइंदा ही सुरक्षित नहीं होगा, तो फिर कैसे काम चलेगा, कैसे समाज चलेगा, कैसे न्यायपालिका का काम होगा।
जी। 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 जी।
न्यायपालिका अधिवक्ताओं के बिना अधूरी है। अगर उस पार्ट को आप इस तरीके से प्रताड़ित करेंगे और सरकार मौन रहेगी तो अधिवक्ता समाज किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं करेगा।
जी मैडम।
अरोड़ा जी, लाठीचार्ज एक महिला से जुड़ा हुआ प्रकरण था हापुड़ का।
जी। जी। जी।
उनको प्रताड़ित किया जा रहा था, बताया जा रहा है कि कोई सुन नहीं रहा था उनकी, तो उन्होंने अपनी आवाज़ को उठाने के लिए आ, पुलिस से गुहार लगाई, पुलिस के अधिकारियों से मदद मांगी।
हम्म।
उसके बाद फिर बात जब नहीं मानी गई तो सुनने में आया कि वहाँ पर धरना प्रदर्शन करने की बात सामने आई और फिर उसके बाद लाठीचार्ज हुआ वहाँ पर।
जी।
जी।
ये जो घटना थी ये हापुड़ की है और इस घटना में ये 29 तारीख की घटना है, 29 अगस्त की।
हम्म।
30 अगस्त को मैं वहीं थी। मैंने जिन भी मेरे अधिवक्ता साथियों को चोट लगी है, मैंने उनसे मुलाकात करी और जिन महिला ने, जिस महिला ने डटकर उनका सामना किया, मेरी उनसे भी मुलाकात हुई। उनका ये कहना था, अधिवक्ताओं को इतनी बुरी तरीके से मारा उन्होंने, मतलब आप ये समझ सकते हैं कि ऐसी स्थिति कर दी उनकी कि उनके सिर पे इतनी चोटें दी हैं, यहाँ तक कि एक अधिवक्ता नाली में गिर गए थे। मतलब वो स्थिति समझिए कि वो ऐसे मार रहे हैं उनको, अधिवक्ता नाली में गिर गए हैं तो कम से कम उनको उठाएं, कुछ नहीं, वो अधिवक्ता महिला बीच में से उठ के गई, उनको उठाने की बजाय उनके ऊपर लाठीचार्ज करना शुरू कर दिया, उनको इतनी चोट लगी।
हम्म। हम्म।
मतलब मैं 30 तारीख को वहीं थी।
आप गई थी वहाँ, आप वहाँ मौके पे गई थी आप वहाँ?
जी जी, 30 तारीख को मैं वहीं थी।
जी, आप गई थी वहाँ। जी। हम्म।
वहाँ पे स्ट्राइक थी, वहाँ पे लाठी, हम लोग भी आगे बढ़े थे, पुलिस वाले दूर से देख रहे थे, उनकी इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो आगे आके हमारा सामना कर सकें। उस टाइम जो स्थिति थी, उन्होंने हमसे पीठ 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 पीछे लाठीचार्ज किया था, सामने उनकी भी हिम्मत नहीं होती। आप ये मानिए स्थिति इतनी गंभीर हो चुकी थी वहाँ पे कि अब इस स्थिति को संभालने के लिए भी एक कमेटी, एसआईटी कमेटी डिसाइड हुई है, उसमें भी जो जांच करने वाले हैं वो पुलिस अधिकारी हैं। अब ये आप डिसाइड कीजिए पुलिस अधिकारी पुलिस कर्मियों के खिलाफ क्या एक्शन ले सकते हैं?
हम्म।
कोई एक्शन नहीं होगा। हमें जायज़ चाहिए कि जितने भी हमारे अधिवक्ता साथियों को चोट लगी है, उनके खिलाफ, उन्हों, उनको जिन्होंने भी चोट लगाई है उनको दोषी ठहरा के हुए उनके खिलाफ मुकदमा किया जाए। हम तो ये कहते हैं उनको बर्खास्त कर देना चाहिए।
हम्म। नहीं, आप 29 तारीख को वहाँ गई थी या 30 को गई हैं?
मैं 30 को वहाँ पे थी।
तीस को तीस को।
तो 29 को क्या घटना हुई जिससे आपको वहाँ जाना पड़ा?
29 को एक ले, वहाँ लेडी हैं, एडवोकेट प्रियंका हैं, उनके खिलाफ, उनके फादर के खिलाफ मुकदमा पुलिस ने गलत तरीके से लिखवा दिया, लिख दिया।
जी।
इस पर अधिवक्ता साथी स्ट्राइक कर रहे थे, शांतिपूर्वक स्ट्राइक चल रही थी। शांतिपूर्वक चलने के दौरान पुलिस वालों ने पीछे से लाठीचार्ज करना शुरू किया।
हम्म। हम्म।
इतने में अधिवक्ता आप एक अपने को संभाल भी ना पाए, उन्होंने इतनी बुरी तरीके से लाठीचार्ज किया जिसमें से 25 से 30 अधिवक्ता घायल हुए और अभी भी इस टाइम भी अधिवक्ता जो हैं वो अस्पताल में एडमिट हैं।
हम्म। हम्म।
जी। फौजदार साहब, क्या मांग है अब आप लोगों की? क्योंकि आप देखिए, एक कानूनी प्रक्रिया के तहत अगर काम नहीं होता है तो उसके लिए आवाज़ उठती है कई बार, और आप लोगों पर चूँकि आप लाठी चार्ज हुआ हापुड़ में, उसके बाद काफ़ी आक्रोश है। आप क्या चाहते हैं आप लोग?
हम अधिवक्ताओं का सुरक्षा चाहते हैं, बाकी का इस तरह का फ्यूचर भविष्य में नहीं होना चाहिए।
हम्म।
बाकी का उन लोगों को जिनने किया है लाठीचार्ज बर्खास्त करना चाहिए। अपने लोगों की एफआईआर होनी चाहिए।
हम्म।
जो भी गठित की गई जांच के लिए कमेटी बनाई गई है तो वो गलत बनाई गई है क्योंकि उनकी तो एफआईआर हो गई, जबकि अधिवक्ताओं के साथ जो घटना घटित हुई अधिवक्ताओं की कोई एफआईआर वगैरह नहीं हुई की गई, तो ये गलत हुआ है, सौ परसेंट गलत हुआ है।
जी। हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
इसमें मेरी एक मांग है जी
वकील साहब जी कह लीजिए, अपनी बात कर लीजिए पहले।
कि एसआईटी जांच करेगी, इट मीन्स नथिंग, कोई न्याय नहीं मिलेगा।
हम्म। हम्म।
हम चाहते हैं कि यूपी बार काउंसिल के चेयरमैन उस अगर रखी जाती तो एसआईटी की टीम में शामिल हो या कोई मेंबर शामिल हो यूपी बार काउंसिल का।
हम्म। हम्म। हम्म।
अधिवक्ताओं का एक प्रतिनिधि होना चाहिए, तब जांच हो, तब तो अधिवक्ता को न्याय मिलेगा, वरना रिपोर्ट वही आएगी जो सरकार चाहती है, रिपोर्ट वही आएगी जो पुलिस चाहती है, रिपोर्ट वही आएगी जो प्रशासन ने किया है, तो रिपोर्ट उनके फेवर में रहेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए हमारी मांग है, ये प्रबल मांग है कि यूपी बार काउंसिल के प्रेसिडेंट को उस टीम में, जांच समिति में जरूर रखा जाए।
नहीं, ये बताइए कि आप एक तरीका है किसी धरना प्रदर्शन का करने का, एक मानक है, एक एक्ट है, उसमें कुछ प्रावधान है कि किस तरह से हमें प्रदर्शन करना है, किस तरह से हमें धरना देना है, किस तरह से हमें कोई पीसी करनी है या किस तरह से हमें रैली निकालनी है, ये तमाम एक्ट हैं बनाए गए हैं।
जी जी। हम्म हम्म
तो क्या उस एक्ट के खिलाफ, क्या उस एक्ट के खिलाफ एक सौ उनतीस और 130 की जो धारा है उसके क्या विपरीत प्रदर्शन हो रहा था ये, या फिर कुछ पहले इंफॉर्मेशन थी पुलिस को कि ये प्रदर्शन होने जा रहा है, आप आकर के हमारी मांग को सुनिए, हमारी जो आवाज़ उसको सुनिए?
जी जी जी।
क्या हुआ था उस समय, क्या हो सकता है?
धारा एक सौ उनतीस एक सौ तीस में ये निश्चित है कि हम लोग अब अगर कोई आंदोलन करते हैं तो उसकी रूपरेखा पहले हम बता दें, लेकिन वहाँ कहीं कोई उल्लंघन नहीं हुआ, हापुड़ में भी नहीं हुआ।
हम्म। ठीक है। हम्म।
हापुड़ में अधिवक्ताओं ने एक जायज मांग को लेकर के अगर आपसे कोई बात कहने जा रहे हैं और आप उनकी बात को नहीं सुन रहे हैं तो धारा एक सौ तीस उनतीस का तो आप उल्लंघन कर रहे हैं ना, हम नहीं कर रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम तो अपनी बात आपसे कहने जा रहे हैं, हम तो अपनी मांग आपसे उठा रहे हैं। अगर आप ही नहीं सुनेंगे, आप ही हमारी आवाज दबाएंगे तो फिर न्याय कहाँ रह जाएगा।
हम्म।
तो इसलिए मेरा मानना है कि ये हमने कहीं भी अधिवक्ताओं ने कोई उल्लंघन नहीं किया, बिल्कुल नहीं।
एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस तीस का कोई उल्लंघन नहीं है। हम्म। लेकिन ये पुलिस के पास ये राइट तो है कि मतलब तितर बितर कर सकते हैं आप लोगों को, अगर कोई व्यक्ति अगर धरना प्रदर्शन करता है।
तब कर सकते हैं जब हमारे हाथों में हथियार हो या हम कहीं और नॉन वायलेंस कर रहे हो, है ना?
हम्म हम्म हम्म। जी।
लेकिन ऐसा हमने नहीं किया।
हम्म।
अधिवक्ताओं ने कहीं भी ऐसा नहीं किया जो नियमा, नियम को तोड़ा हो, कानून को तोड़ा हो या कानून से हटके काम किया हो।
जी। अच्छा, आप आप तो वहाँ गए नहीं थे, आप तो वहाँ गए नहीं थे, आप नहीं गए थे।
मैं नहीं गया था।
आप अरोड़ा मैडम, आप गई थी वहाँ पर, तो आप क्या क्या कुछ था वहाँ पर, क्या कुछ उल्लंघन था, यानी कि शांति भंग हो रही थी या कुछ हथियार आप लोगों के पास में थे या डंडे थे, क्या दिखा पुलिस को कि अचानक कोई बातचीत हुई थी या ऐसे पीछे से लाठीचार्ज कर दिया गया?
अधिवक्ताओं के पास कोई हथियार नहीं थे, बिल्कुल शांतिपूर्वक प्रदर्शन चल रहा था, किसी तरीके का कोई भी हमने उल्लंघन नहीं किया था। ये पीछे से लाठीचार्ज किया था उन्होंने और अधिवक्ताओं को इस चीज़ की जानकारी भी नहीं थी, इसीलिए आधे से ज़्यादा अधिवक्ता वहाँ घायल हुए हैं, कई अभी हॉस्पिटल में एडमिट हैं।
नहीं, पीछे से कैसे लाठीचार्ज होगा? आमने सामने आप हैं, पुलिस से सामने खड़ी, आप अधिवक्ता सामने खड़े हैं, पीछे से किस तरह से लाठीचार्ज किया जा सकता है?
देखिए, शांतिपूर्वक स्ट्राइक चल रही थी, ठीक, वो स्ट्राइक ऑलमोस्ट ये मानिए कि सब जा ही रहे थे, पीछे से अधिवक्ताओं को इस चीज़ की जानकारी भी नहीं थी और उन्होंने लाठीचार्ज करना शुरू कर दिया।
कोई वार्तालाप हो रही होगी आप लोगों की? जी। हम्म, अच्छा। हम्म हम्म हम्म
अब इस चीज़ की जानकारी होती तो सामने से हमें भी पता होता, बट इस चीज़ की कोई भी जानकारी नहीं थी।
हम्म हम्म हम्म
और दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी, सर ने बिल्कुल सही कहा, जैसे कि जो जांच कमेटी बनी है एसआईटी, उसमें हमारे बार काउंसिल के एक मेंबर को होना चाहिए, चाहे वो यूपी बार काउंसिल के अध्यक्ष हो या यूपी बार काउंसिल का कोई भी मेंबर हो,
हम्म हम्म हम्म
पदाधिकारी हो कोई भी।
पर कोई भी पदाधिकारी हो, इवन उसके साथ साथ कोई हमारा एक वरिष्ठ अधिवक्ता होने चाहिए ताकि जो भी जांच हो वो जेन्युइन हो, क्योंकि वहाँ पे जो जांच हो रही है वो पुलिस अधिकारियों द्वारा हो रही है और जहाँ तक कि अधिकारी उनके कर रहे हैं तो वो लोग कभी भी उनको गलत नहीं ठहराएंगे।
हम्म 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 फौजदार साहब जी।
विनोद जी विनोद जी, इसमें एक बात और मैं जोड़ दूंगा कि जैसा छोटी बहन ने कहा है कि अधिवक्ताओं ने कभी भी वहाँ हापुड़ में कोई ऐसा गतिरोध नहीं तोड़ा, गतिरोध नहीं पैदा किया या कोई भी हिंसात्मक कदम नहीं उठाया।
जी। हम्म मतलब कोई हिंसात्मक चीज नहीं दिखी, ऐसा कुछ नहीं था, कोई ऐसा नहीं था।
हाँ, और ये निश्चित है कि पुलिस का रवैया हमेशा से, आप देखते होंगे सन 2001 में आगरा में दीवानी में घुसकर पूर्व नियोजित कार्यक्रम के तहत, षड्यंत्र के तहत पुलिस ने इतना बर्बर लाठीचार्ज किया था कि उस वक्त के डीजे विजय कुमार मिश्रा जी, उनका एक उंगली टूटी थी, कई मजिस्ट्रेट घायल हुए थे, 500 अधिवक्ता घायल हुए थे, कईयों की हड्डी टूटी थी।
आप हम्म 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 हम्म
उसमें गिरधर मालवीय आयोग बना, जांच हुई, उस जांच आयोग ने भी अधिवक्ताओं के फेवर में रिपोर्ट दी, दोषी पुलिसकर्मियों को ठहराया, लेकिन आज 22 साल हो गए अधिवक्ताओं को न्याय नहीं मिला।
हम्म
और 22 साल में दोषी पुलिसकर्मी तमाम तो अपने सेवानिवृत्त होकर के बैठ गए। किसी के खिलाफ कुछ हुआ ही नहीं।
हम्म।
अधिवक्ताओं के खिलाफ भी क्यों होता है?
नहीं तो वो तो कोई ऐसा मामला भी नहीं था उसमें तो सिर्फ़ हाईकोर्ट बेंच की स्थापना की मांग चल रही थी उसमें।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ।
HIGH COURT बेंच की स्थापना की मांग तो पैंसठ से चली आ रही है उससे पहले से भी चली आ रही है जब से यहाँ से हटी है।
जी जी।
फौजदार साहब हाँ उस समय आप थे।
हाँ। मैं वहाँ नहीं था, लेकिन जैसा जानकारी हुई है, अधिवक्ता होने के नाते अपनी आवाज़ उठा उठा रहे थे, पब्लिक की भी आवाज़ उठाते हैं, जैसा कि संविधान पूरा all over not on only India पूरे वर्ल्ड में है इस तरह का बना बना हुआ है नियम।
हम्म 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 हम्म
अब उसमें सबसे पहले तो जब जांच कमेटी बनाई गई है तो अधिवक्ताओं के साथ जो हुई है उसकी एफआईआर होनी चाहिए।
हम्म
उनकी एफआईआर हुई नहीं है, अधिवक्ताओं के खिलाफ एफआईआर कर ली गई है उस जांच कमेटी ने, तो वो गलत है।
हम्म हम्म हम्म
सबसे पहले एफआईआर होनी चाहिए अधिवक्ताओं के खिलाफ जो हुआ है उन पुलिस पुलिस के खिलाफ, प्लस उसके बाद अधिवक्ताओं को भी उनके साथ में कमेटी में गठित हुई है, संलग्न करना चाहिए तब जाते।
हम्म। नहीं तो नहीं तो कौर साहब अभी अरोड़ा साहब अभी क्या माना जाए?
देखिए
18 1861 1861 का एक्ट अभी भी चल रहा है। ब्रिटिश काल का एक्ट अभी भी चल रहा है। उसी रूलिंग के अनुसार ही जो है अभी भी जो रवैया है एक तरह से जो एटीट्यूड है क्या अभी वो दिख रहा है? पुलिसिंग में कोई बदलाव कोई चेंज नहीं आया है।
देखिए
पुलिस तो मित्रवत व्यवहार की बात कर रही है लगातार।
हम्म।
पुलिस के आला अधिकारी पुलिस के आला अधिकारी सांसद नेता जनप्रतिनिधि सभी मित्रवत व्यवहार की बात कर रहे हैं। आपको क्या लग रहा है पुलिस पिछले कुछ सालों में चेंज हुई कि नहीं अभी?
सर, जो 26 सितंबर 2001 में घटना हुई थी, उसका भी निर्णय अभी तक नहीं हुआ।
हम्म
अब भी आप ये मानिए कि अधिवक्ताओं के खिलाफ एफआईआर हुई है, एक देवरिया में हुई है, एक मेरठ में हुई है, तीन हापुड़ में हुई है, एक गाजियाबाद में हुई है।
हम्म हम्म हम्म
ये मैं आपको अभी की एफआईआर बता रही हूँ जो हापुड़ के इंसिडेंट्स के बाद हुई है।
हम्म हम्म
मतलब आप ये मानिए उसमें भी वो भी आंदोलन ही स्ट्राइक ही कर रहे थे, क्योंकि यूपी बार काउंसिल के जो अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं, उन्होंने 22 प्रदेशों में स्ट्राइक कर दी। उन्होंने ये कहा अनिश्चित काल तक स्ट्राइक रहेगी जब तक कि इसका रिजल्ट नहीं आ जाता, जब तक कि पता नहीं चल जाता दोषियों के खिलाफ हम एफआईआर या दोषियों को हम दोष दो मतलब एफआईआर या उनको बर्खास्त नहीं करवा देते, उनका निर्णय नहीं कर लेते।
हम्म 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 हम्म
अब आप ये चीज मानिए कि अधिवक्ताओं के खिलाफ शुरू से ही चलता हुआ आ रहा है, उनके ऊपर उनको पुलिस इस तरीके से प्रताड़ित करती है।
हम्म।
आप ये मानिए कि एक अधिवक्ता अगर किसी पुलिस वाले को देखता भी है रोड पे तो उनको हेल्प भी दे देता है कि चलिए आपको वहां तक छोड़ देते हैं। कभी भी किसी ने आज तक ये देखा है कि किसी भी पुलिस वाले ने किसी भी अधिवक्ता की हेल्प करी है? आज तक किसी ने ये नहीं देखा होगा। मतलब इतना होने के बाद भी हम इतने शांत स्वभाव, इतने सही तरीके से वर्क करने, हम ऑफिसर ऑफ द कोर्ट माने जाते हैं, इतने शांत तरीके से व्यवहार करने पर भी पुलिस वालों का जो व्यवहार है हमारी तरफ शुरू से ही खराब रहा है।
नहीं तो ये ऐसा क्यों? ये ये जो डिस्टेंस है, ये जो दूरी है दोनों के बीच में, उसको कम कैसे किया जा सकता है?
सवाल तो सबसे बड़ा यही है कि जो डिस्टेंस बनी हुई है, जो एक तरह से किसी भी बात को लेकर के अगर हो, दोनों के बीच में मन भेद भी है, मतभेद भी है, दोनों तरह के सवाल हैं, तो इसको कैसे दूर किया जा सकता है? सामंजस्य जो है वो क्या बैठाया जा सकता है?
देखिए, अधिवक्ताओं की तरफ से पूरा प्रयास रहता है।
हम्म।
आपने भी देखा होगा कि कभी भी पुलिस वाले, पुलिसकर्मी हमारे दीवानी में, दीवानी कचहरी में, कोर्ट कैंपस में दिखाई देते हैं, कभी भी किसी का भी व्यवहार उनके साथ खराब नहीं रहा होगा।
हम्म।
लेकिन पुलिसकर्मियों का व्यवहार, आप अगर एक बार थाने चले जाएं तब देखिएगा वो आपको बैठने तक की सीट नहीं देते, वो स्थिति होती है, पूछते भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वही पुलिसकर्मी जब अदालत में, कोर्ट कैंपस में या दीवानी में एंटर करते हैं, तब अधिवक्ता उनकी कितनी इज्जत करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन फिर भी आज तक हमारी तरफ से कभी कोई ऐसी घटना नहीं हुई, कभी कोई ऐसा रूल हमने नहीं तोड़ा, लेकिन फिर भी पुलिसकर्मियों ने कभी भी हमारा सहयोग नहीं किया।
हम्म। नहीं तो ये सामंजस्य वकील साहब कैसे बैठेगा? आप तो सीनियर अधिवक्ता हैं, और ये कैसे?
विनोद जी, सामंजस्य के लिए इसमें पहल अधिकारियों को करनी पड़ेगी, पुलिस के अधिकारियों को, और जो सीनियर एडवोकेट्स हैं उनको वो पुलिस अधिकारियों के साथ बैठाया जाए, कोई बात बने और एक नियम बने, एक कहना चाहिए एक सहमति बने कि हमारी बात सुनी जाए।
हम्म। हम्म।
अधिवक्ता अगर थाने में जाता है कोई बात लेकर या किसी अधिकारी से मिलता है तो उसको कम से कम करिए आप अपने मन की, सुन तो लीजिए, जायज बात को सुन लीजिए, उसको सम्मान दीजिए। ये जो बहन कह रही हैं बिल्कुल सही कह रही हैं कि थाने में उनका रवैया कुछ और होता है और जब कोर्ट में आते हैं तब उनका रवैया दूसरा होता है।
हम्म।
और इसके लिए अधिकारियों को, अपने पुलिसकर्मियों को समझाना पड़ेगा कि अधिवक्ताओं से व्यवहार नहीं किया जाए, क्योंकि मैं फिर वही बात शब्द कह रहा हूं कि अधिवक्ता ऐसा समाज नहीं है, अधिवक्ता बुद्धिजीवी समाज से है और एक सम्मानित समाज है, पार्ट ऑफ द कोर्ट है।
हम्म।
मैं फिर वही शब्द बार बार ला रहा हूं जी।
नहीं नहीं वकील साहब देखिए, आप तीनों, आप तीनों अधिवक्ता हैं और बुद्धिजीवी वर्ग से बिलोंग करते हैं, लेकिन आ, सवाल ये है कि जो तनाव है दोनों के बीच में, वो आप बता रहे हैं कि हमेशा से रहा है, हमेशा रहता है, तो इस तनाव को दूर करने के लिए, डिस्टेंस को ख़त्म करने के लिए, उस सामंजस्य को बैठाने के लिए आप लोगों ने कभी प्रयास किया, कोई मीटिंग की? आला अधिकारी जो भी नया आता है कम से कम उनके साथ बैठ करके एक परिचर्चा हो, जितने भी पुलिसकर्मी हैं उनसे एक इंट्रोडक्शन हो एक पटल पर, ताकि वो लोगों को पहचान सकें। और जब एक दूसरे से पहचानेंगे तो मुझे लगता है कि थोड़ा जो कड़वाहट ज़्यादा रहती है वो थोड़ा कम होगी। एक दूसरे के साथ बैठना, एक दूसरे के साथ व्यवहार बनाना, क्योंकि पुलिस लगातार, आला अधिकारी भी, शासन भी, प्रशासन भी ये कोशिश कर रहा है कि मित्रवत व्यवहार हो, चाहे आम आदमी हो, चाहे कोई अधिवक्ता हो, चाहे कोई प्रेस मीडिया वाला हो, चाहे किसी विभाग का, किसी निजी संस्थान का व्यक्ति क्यों नहीं हो, क्योंकि काम हो उसका।
एक बार एक बार प्रयास हुआ था आज से चौदह पंद्रह साल हो गए शायद करीब।
जी। हम्म।
असीम चौधरी,
इतना बड़ा गैप क्यों?
वकील साहब, इतना बड़ा गैप क्यों? देखिए, ये निरंतर प्रयास की बात है, ये ये निरंतर प्रयास की बात है।
Yes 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 yes
मुझे लगता है कि आप लोगों को बैठना चाहिए। और इस समय पुलिस कमिश्नर चूंकि डॉक्टर प्रीतिंदर सिंह है, एक जगह अगर शुरुआत होती है, एडीजी एक मैडम है और यहाँ तमाम आला अधिकारी ऐसे हैं जो इस समय लगभग लगभग जो आगरा परिक्षेत्र है, कम से कम अगर यहाँ से आप लोग शुरुआत करते हैं, आगरा में सात से आठ आईपीएस अधिकारी इस समय हैं, इतने ही कम से कम चार से पाँच आई आईएएस होंगे यहाँ पर। इन सबके बीच में बैठ करके एक प्लेटफॉर्म तय करा जाए कि भाई इस तरह के जो घटनाएं घटित हो रही हैं समाज में, अधिवक्ता तो कानून की लड़ाई लड़ने जा रहा है, अधिवक्ता के माध्यम से ही आप रिट दायर कर सकते हैं, वही एक पीड़ित की बात सुन करके न्यायालय तक पहुंचा सकते हैं।
yes. Vinod ji, ये पहल पुलिस के अधिकारियों को करनी पड़ेगी, क्योंकि अधिवक्ता कहने से तो वो आएंगे नहीं। अधिवक्ता हम चाहें कि प्रीतिंदर सिंह हमारे साथ बैठें, वो नहीं बैठेंगे। उनको ये पहल करनी चाहिए कि जो सीनियर मोस्ट अधिवक्ता हैं, हम नए अधिवक्ताओं की बात नहीं करते क्योंकि उनमें जोश भी होता है, तो हो सकता है कहीं बात न बने, लेकिन जो सीनियर अधिवक्ता हैं उनको बिठाएं और एक समन्वय समिति बनाएं। चौधरी असीम अरोड़ा ने ये प्रयास किया था और तब थानों में भी ये हिदायत दे दी गई थी।
हम्म
हमारे एक जज साहब आए थे शशिकांत जी, उन्होंने एसएसपी से कह दिया था कि अगर अधिवक्ता जाता है तो आप उसको कम से कम कुर्सी दे और सम्मान दें।
हम्म।
तो हुआ ऐसा, लेकिन फिर उसके बाद वैसे रवैया हो गया।
नहीं तो ये प्रयास ये प्रयास अगर आप नहीं कर सकते हैं और आप ये रहें कि नहीं पुलिस प्रयास करने के लिए आएगी, तो उन प्रयासों के बीच में सी न्यूज़ ही प्रयास कर लेता है।
फिर ये एक आग बढ़ गई ना,
नहीं, सी न्यूज़ ही प्रयास कर लेता है, इससे बढ़िया
देखिए
आग बढ़ेगी।
तो हम ही प्रयास कर लेते हैं फिर।
देखिए मैं एक चीज़ ज़रूर कहूँगी, प्रयास कितना करें, किस साइड से करें। अधिवक्ताओं की तरफ से पूरा प्रयास रहता है, जब उनको कोर्ट कैंपस में पूरी रिस्पेक्ट दी जाती है तो हमें थाने में क्यों नहीं दी जाती?
हम्म।
हमारी तरफ से ये प्रयास नहीं है, हमारी तरफ से तो ये प्रयास ही है और ये शुरू से अब तक चला आ रहा है, उनकी तरफ से क्यों नहीं होता?
नहीं फौजदार साहब, नहीं स, सवाल ये है कि देखिए पहल तो कहीं की किसी न किसी करनी पड़ेगी। अगर आप लोग, मुझे लगता है कि अब आप बता रहे हैं असीम अरुण साहब जब थे यहाँ पे, अब वो मिनिस्टर हो गए हैं इस समय, तत्कालीन एसएसपी यहाँ पर थे, आ, उस समय 2009 या 8 की बात है, ऐसे करीब बात है वो।
जी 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 जी। Yes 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 करीब सोलह साल पुरानी बात है।
जी फौजदार साहब, आ, मेरा एक सुझाव, मेरा एक प्रस्ताव यही था कि मतलब एक सुझाव है कि क्यों नहीं आप लोग पहल करें, या अगर आप लोग नहीं कर सकते हैं तो मीडिया के माध्यम से पहल कराई जाए, ठीक है कि आप लोग एक पटल पर बैठें और ये जो डिस्टेंस बना हुआ है इसको ख़त्म किया जाए।
हम्म। वैसे ऐसा होना चाहिए, बहुत लाजा बढ़िया बात कह रहे हैं, बता रहे हैं आप।
ये
अधिवक्ता तो शुरू से अब तक जब से भी उनकी इज्जत करता है, चाहे अधिकारी हो चाहे उनके डिपार्टमेंट के जो भी आदमी आ रहे हैं, कोर्ट ऑफ पार्ट जो भी है, और अगर थाने में भी जाते हैं, जहाँ भी जाते हैं उनके पास, तब भी सम्मान देते हैं उनको। लेकिन उसके जस्ट विपरीत उनका रोल चलता है। उनकी भावना तो सामंजस्य की रहती है हमेशा, अच्छी वो बातें होती हैं, व्यवहार होता है,
हम्म
ये आपने एक बहुत अच्छी बात कही है कि इसमें
हम्म
लेकिन उनको प्रयास करना चाहिए।
हम्म
चूँकि
उनको अधिकारियों को सब पता है, इस तरह का प्रपोजल आए, इन फ्यूचर इस तरह की कोई बात घटना घटित ना हो,
हम्म।
जी।
मीडिया लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है और मीडिया हमेशा से जनता की आवाज़ को उठाता है। हम भी जनता के नुमाइंदे हैं, हमारी आवाज़ को आप उठाएँगे और आप ही पहल कर दें ऐसी कि अधिवक्ताओं के साथ सामंजस्य बैठे पुलिस अधिकारियों का,
हम्म।
तो उसमें हमें कोई नहीं हमेशा के लिए ये सारी परेशानी।
तो आगे के लिए इतना हो जाए कि कम से कम अधिवक्ता की बात सुनी जाए, जो जायज है वो मान ली जाए, अगर नाजायज कह रहे हैं तो उसे मत मानिए आप। बात थोड़ी आपके आपके पास तो अधिकार है, असीमित अधिकार हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
पुलिस की वर्दी तो ऐसी है कुछ भी कर सकती है, सफेद को काला, काले को सफेद करती है, और आप ये
हम्म। हम्म।
देखिए अब अब जो हापुड़ में हुआ है लाठीचार्ज, अब ये
देखते भी हैं।
नहीं दूसरा
आप बात मानिए कि ये बिना किसी ऑर्डर के हुआ होगा। पुलिस कर्मियों ने बिना किसी जी।
दूसरा नहीं नहीं ए, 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 एक सवाल ये देखिए आप लोग लॉ तो जानते हैं आप लोग लॉ जानते हैं। जब भी कोई लाठीचार्ज होता है जब भी कोई इस तरह का प्रयास या कोई शांति भंग की स्थिति होती है या अपोजिट पार्टी जो है अगर किसी डंडे से या किसी लाठी से अगर लैस होती है पुलिस को ये लगता है कि नहीं अब ये इस एक्ट में ये भी है पुलिस को अधिकार भी है हटाने का पुलिस को अधिकार भी है डंडा भी मारने का इसमें जो है।
जी।
लेकिन सवाल ये है कि क्या उस समय ये परिस्थिति थी? दूसरा सवाल ये है कि जब लाठी चार्ज होता है हल्का बल प्रयोग करने की बात सामने आती है एक्ट में ये भी है लेकिन उस समय जो एक्ट में वो पैर में आप जो है पैर के माध्यम से आप जो है लाठी चला सकते हैं।
यस यस यस
हम्म
आप उसके ऊपरी हिस्से में सिर में या पेट में आप लाठी नहीं मार सकते हैं
जी।
हम्म।
ये भी एक्ट में है।
जी।
लेकिन ऐसा अमूमन कहीं देखा गया कि ऐसा कभी हुआ हो कि पुलिस ने पैर में लाठी मारी हो और ऊपर नहीं मारा हो?
नहीं नहीं नहीं,
कभी ऐसा नहीं।
ऐसा नहीं हुआ सर, आपने
पुलिस को तो जैसा लगता है वैसे मारती है।
हापुड़ में देखिए, आपने सिर में चोटें लगी है, सिर फट गए हैं, एडमिट है हॉस्पिटल में,
और वो भी एक महिला अधिवक्ता के साथ वो
हम्म
बताइए।
क्या कर सकती?
हम्म।
उनके साथ हुआ है। सबनाक घटना घटित हुई
पुलिस की पुलिस की
चलिए अब अब क्या मांग है आप लोगों की?
है। सबनाक घटना घटित।
हमारी मांग यही है कि सरकार अधिवक्ताओं के सुरक्षा का अधिनियम लागू करे,
अब क्या चाहते हैं आप लोग? हम्म हम्म
उनको बर्खास्त किया जाए।
एक्ट लागू करे, कम से कम चूँकि न्याय का काम बेंच और बार मिलकर के आगे बढ़ाएँ, और ये उसके लिए निश्चित है कि अधिवक्ता को सुरक्षा दी जाए।
हम्म
अधिवक्ता सुरक्षित होगा, न्याय प्रक्रिया आपकी सुरक्षित होगी, जनता को न्याय मिलेगा। और हम नहीं चाहते, हम भी नहीं चाहते कि कहीं किसी का कैसी किसी तरह का गैर कानूनी काम हो या हम लोग उग्र हों। उग्र तब होते हैं जब हमारी बात नहीं सुनी जाती, तो ये स्वाभाविक है। पुलिस की मैं फिर एक बात आपसे कहना चाहूँ मनोज जी, कि आपने कई बार देखा होगा कि जैसे जनता पानी की मांग कर रही है, पानी नहीं आ रहा, कुछ नहीं सुना गया, लाठियां बरसा दी। तो ये पुलिस का रवैया अपना बदलना पड़ेगा। आप जनता के लिए हैं, जनता के नौकर हैं, आप जनता के सेवक हैं, जनता की सुरक्षा के लिए हैं।
हमारी
हम्म।
उनको सुरक्षा नहीं देंगे, किसी का मर्डर हो गया और आप उसी को मार रहे हैं, तो ये इनको मानसिकता बदलनी पड़ेगी।
नहीं, अभी ये अभी ये देखिए, अभी मुझे लगता है आप लोगों को भी शायद अठारह सौ इकसठ या अठारह सौ साठ में जो ब्रिटिश काल के जो रूल रेगुलेशन थे, जो वो चेंजिंग की आवश्यकता होगी।
तो वो बदलने पड़ेंगे।
कई कॉन्स्टिट्यूशन में मुझे लगता है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी
जी जी।
जी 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 जी।
जो आप लोग कर सकते हैं और होना भी चाहिए क्योंकि समय की मांग परिवर्तन रहता है।
जी जी जी।
यस यस यस
बिल्कुल सही।
तो कहीं न कहीं बहुत सारी सरकार ने भी चेंज भी किया है। आईपीसी की तमाम धाराएँ अभी अभी तमाम कानून अभी हटाए हैं वहाँ से।
जी जी।
पुलिस को बाउंड करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ अभी कई कानून हटाए, एक सौ पचहत्तर में उन्होंने अमेंडमेंट किया है
यस यस
जी जी।
और उसमें से बाईस से तेईस धाराओं को हटाया भी गया है, आठ नहीं
हम्म।
जी जी जी।
जोड़ी गई हैं उसमें।
जी।
अब जहाँ पाँच सौ ग्यारह चार सौ ग्यारह तो वहाँ तीन सौ छप्पन कर दिया गया है।
Yes yes
तो ये चेंज ज़रूर है, लेकिन आप लोग अगर सजेस्ट करेंगे तभी ये चीज़ें सामने आएंगी ना।
जी जी।
बहरहाल आपको ये बता दें कि लगातार जो है इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं, लेकिन जो एक्ट के अनुसार अगर देखें लाठीचार्ज का प्रकरण तो उसमें कई बार आ, पुलिस भी जो है ऊपर लाठीचार्ज कर देती है, जबकि ये गलत है और इसका विरोध जो है इस समय अधिवक्ता कर रहे हैं। अपनी मांग को मनाने के लिए, अपनी बात को कहने के लिए अगर कोई व्यक्ति पुलिस थाने में जाता है या कोई धरना प्रदर्शन होता है तो इत्मीनान से अगर बात हो, अगर बात सामंजस्य की स्थिति में हो तो उसको करना चाहिए। और रही बात सम्मान की, चूँकि अधिवक्ता न्यायिक एक कोर्ट का एक बड़ा हिस्सा है, इसके अलावा और कोई दूसरा हिस्सा नहीं होता है, तो उनको भी सम्मान बराबर मिलना चाहिए। जैसे अभी यहाँ इस पटल पर बात हुई कि उनको सम्मान नहीं मिल पाता है। हालांकि सरकार और पुलिस के आला अधिकारी, जनप्रतिनिधि ये सभी चाहते हैं कि पुलिस अपने एटीट्यूड में, पुलिस अपने व्यवहार में परिवर्तन लेकर आए, पुलिस में तुरंत व्यवहार करे। पुलिस ने, सरकार ने तमाम ऐप भी ऐसे चलाए हैं जिससे कि जनता के बीच में सामंजस्य बने और पुलिस की जो छवि खराब है उसके बीच में एक अच्छा तालमेल बने, उनकी छवि अच्छी बन सके। बहरहाल इतना ही आपको बता दें सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका फौजदार साहब चैनल पर आने के लिए और चर्चा में शामिल होने के लिए। मैडम अरोड़ा आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और रमन शंकर जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद
Thank you.
thanks sir thanks sir बहुत बहुत।
कि आपने अपनी बात कही। और हम उम्मीद करते हैं कि एक सामंजस्य बनेगा और एक पटल पर ऐसी बैठक होगी जिसमें कि पुलिस और अधिवक्ताओं के बीच में एक नया प्रारूप तैयार होगा। और जिस तरह से बात कही जा रही है कि बार काउंसिल का कोई न कोई एक अध्यक्ष या कोई व्यक्ति आप जांच पड़ताल में शामिल होना चाहिए, एक एक्ट आना चाहिए, वो भी बहुत ज़रूरी है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। आप देखते रहिए सी न्यूज़।